सिर्पा सिंदे फिट बनेंगी भावी जी पुनी सीना से लड़ बैठेंगे तानसा विकार विग बॉस सीजन 11 के आखरी हपता यानी पेनाईले वीक में घर के वीतब काफी इंट्रेस्टिंग चीजे देखने को मिल रही जहां पर घर से भेगर हुई अर्शी खान बापस घर आपकर एक और ठास करती हैं तो वहीं आधी रात में अचानक पांच सदेश्यों में से एक सदेश्य को बाहर कर दिया गया है आकास के घर से बाहर निकल जाने के बाद अब सिर्फ चार प्रति रागी सिल्पा सिंदे हीना कान विकास कुपता और प्रीस सर्मा घर में बचे हुए हैं आने वाले एपिसोड में विकास कुपता एक तानसा की भूमे का अदा करते नजर आये और सब पर ऐसी हुकुमत चलाते हैं सब यादों गुस्से में दिखते हैं तो कहीं प्यार उमरता हुआ नजर आया पतादे अर्शी खान के आने की वज़ा अर्शी चाहती है कि विकास कुपता विनर बने जिसके चलते बिग बॉस एक और टाक्स देते हैं जिसमें विकास कुपता को तानसा बनाया चाता है गार्डन एरिया में बाकी सदेशे के बज़र लगे हुए हैं परते बज़र पर 3 लाग रुपे का इनाम था यदि सदेशे द्वारा बज़र बजाये जाता है तो मुख्य धन राशी 50 लाग रुपे में सैसे कार्ट दिये जाएंगे जो कि विकास के खाते में चले जाएंगे विकास द्वारा दिये गए आदेश को सदेशे नहीं मानते हैं तो बज़र दवाना होगा ऐसे में चारों सर्दिशतों में नोग जोग द 실तने को मिली इसी टाक्ष में विकास पत्ति लुवं दिये सर्दिश्टी सिलपा सिंधे को साड़ी में देखने की आदेश देते हैं जिस पर सिलपा भावी जी के अश्टार में दिख़ी इस पर दोनों के बीच में काफी इसने देखने को मिला वही तानासा बनते ही विकास पुनिस को गंजे होने के लिए आदेश देते हैं जिस पर पुनिस साफ मना कर देते हैं वही हीना खान को चुप रहने के लिए विकास आदेश देते हैं दिना उनका आदेश ना मान कर काफी लड़ाई करती है इस हपते की सुरात में जहां दोस्ती बनती हुई दिखाई दी तो वहीं टाक्स में दोनों के बीच जुवानी जंग देखने को मिली बिग बॉस के आकरी हफता खतम होने के साथ ही 14 जनवरी को इसका पनाई ले है अब यह देखना दिल्चस्त होगा कि बिग बॉस 11 में कौन होगा विनर आखी किसकी होगी जीती है थी एसे न्यूस की रिपोर्ट